Hi everyone, it's me Anjali Verma, your educator, और आज की इस video में हम लोग बात करने वाले हैं about ionic compounds. We are going to discuss about how do metals and non metals react. अब ये चीज़ तो यार हम लोगों को पता ही है कि metals की क्या प्रॉपर्टीज़ हैं, Non Metals की क्या प्रॉपर्टीज़ हैं। अब ये दोनों जब आपस में रिएक्ट करेंगे तो कौन से कंपाउंड्स बनेंगे और उनकी क्या प्रॉपर्टीज़ हैं वो देख लेते हैं। तो सबसे पहले देखो, metals के बारे में हम लोगों ने ये चीज़ पढ़ी थी स्टार्टिंग में ही कि ये बनाते हैं कैटायंस और जो Non Metals हैं वो बनाते हैं एनायंस। अब यहाँ पर ये कैटायंस क्यों बनाते हैं? Because आप लोगों को पता है इनके आउटर मोस्ट शेल में या तो वन या टू या थ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं और Non Metals के आउटर मोस्ट शेल में जनरली फाइव, सिक्स या फिर सेवन इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। अब हम लोगों ने पढ़ रखा है एक टर्म जो कि होता है ऑक्टेट। कोई भी एलिमेंट है, चाहे वो मेटल है चाहे वो नॉन मेटल है, वो अपना ऑक्टेट कंप्लीट करना चाहते हैं। ऑक्ट यानी कि एट, तो ऑक्टेट का मतलब है कि कोई भी एलिमेंट ये ही चाहता है कि उसके आउटर मोस्ट शेल में एट इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट रहे। एग्जाम्पल लेते हैं एक, अगर मेरे पास सोडियम है, सोडियम का एटॉमिक नंबर कितना होता है इलेवन, ठीक है, तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कितना होगा two comma eight comma one. Sodium के आउटर मोस्ट शेल में वन इलेक्ट्रॉन है, बट क्या होगा जब ये एक इलेक्ट्रॉन निकल जाएगा बाहर? जब ये एक इलेक्ट्रॉन बाहर निकलेगा तभी जाके तो इसके आउटर मोस्ट शेल में आठ इलेक्ट्रॉन्स आएंगे, which means sodium को अगर अपना ऑक्टेट कंप्लीट करना है so it needs to remove one electron from itself. फिर हम कोई नॉन मेटल ले लेते हैं जो कि एनायन बनाएगा, जैसे कि हम ले लेते हैं क्लोरीन, इसका एटॉमिक नंबर होता है सेवनटीन, तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कितना होगा टू कॉमा एट कॉमा सेवन, ठीक है। तो आउटर मोस्ट वाले शेल में सात इलेक्ट्रॉन्स हैं। अब ये दो चीजें कर सकता है, या तो ये सात के सात इलेक्ट्रॉन्स को निकाल दे या एक इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट कर ले। आसान काम क्या है, सात को बाहर निकालना या एक को ले लेना, एक को ले लेना ऑब्वियसली, है ना। तो which means यहाँ पर ये क्या करेगा बताओ, ये एक इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट कर लेगा। इलेक्ट्रॉन जब एक्सेस में आएंगे तो नेगेटिव चार्ज एक्सेस में है, इसीलिए ये एनायन बनाता है, यानी कि नेगेटिव आयन बनाता है। और अगर मैं यहाँ सोडियम की बात करूं तो इसमें से इलेक्ट्रॉन जा रहा है, which means negative charge क्या हो रहा है, कम, तो प्रोटॉन्स का नंबर क्या रहेगा, ज्यादा। क्योंकि अगर एक इलेक्ट्रॉन चला गया ना तो इलेक्ट्रॉन्स तो इसके पास दस ही हैं, बट प्रोटॉन्स कितने हैं, प्रोटॉन्स ग्यारह हैं। सो पॉजिटिव चार्ज क्या है, एक्सेस में है, इसीलिए हम कहते हैं कि ये क्या बनाता है, कैटायन बनाता है, ठीक है। अब इजीली ये जो हमारे पास metals हैं और Non Metals हैं, ये आपस में शेयरिंग कर सकते हैं ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। कैसे होगी शेयरिंग? इसको अपना इलेक्ट्रॉन चाहिए नहीं, बट इसको एक इलेक्ट्रॉन चाहिए, तो सोडियम क्या करेगा, अपना जो इलेक्ट्रॉन है वो डोनेट कर देगा क्लोरीन को। दोनों का काम हो गया ना, सोडियम का भी हो गया, उसका ऑक्टेट कंप्लीट हो गया, उसने दे दिया, इसने ले लिया, इसका भी ऑक्टेट कंप्लीट हो गया। So this is how sharing occurs, ठीक है, sorry not sharing, this is how transfer occurs of electrons, ठीक है। शेयरिंग एक अलग टर्म है, शेयरिंग कैसे होती है वो भी हम लोग देखेंगे कोवेलेंट बॉन्ड जब हम पढ़ेंगे। तो यहाँ पर शेयरिंग नहीं हो रही है, यहाँ पर कंप्लीट ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हो रहा है। तो हम इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर एक बार बना लेते हैं, फिर समझते हैं। देखो, सोडियम के आउटर मोस्ट शेल में एक इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, और वैसे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जब हमने देखा था तो हमने देखा कि two comma eight comma one होगा कॉन्फ़िगरेशन, विच मीन्स तीन शेल्स हैं, है ना। सो दो इलेक्ट्रॉन पहली शेल में, फिर दूसरी में one two three four five six seven and eight, और थर्ड में एक ही रहेगा। ऐसे भी बना सकते हो, या सिंपली आप क्या कर सकते हो, यहाँ पर आउटर मोस्ट वाला ही दिखाया कि सोडियम के आउटर मोस्ट में एक इलेक्ट्रॉन है, फिर यहाँ पर क्लोरीन का बना लो। चलो इसको हम क्रॉस से ही डिनोट कर लेते हैं क्योंकि इसका इलेक्ट्रॉन मैंने अभी क्रॉस से डिनोट करा है, ठीक है। फिर क्लोरीन में भी तो तीन शेल्स है ना, तो तीन शेल्स ऐसे मैं बना देती हूँ, इलेक्ट्रॉन यहाँ पर बना लेते हैं, दो इसमें थे, आठ इसमें, one two three four five six seven and eight. यहाँ पर कितने थे, सात, one two three four five six and seven, ठीक है। या फिर इसको भी आप कैसे बना सकते हो, one two three four five six and seven, ठीक है। तो यहाँ पर देखो क्या होगा, इसके पास सात है, इसको एक चाहिए, ये अपना एक निकालना चाहता है, तो सिंपली ये अपना इलेक्ट्रॉन इसको डोनेट कर देगा। ऐसे भी आप इलेक्ट्रॉन डॉट डायग्राम बना सकते हो, या सिंपली आप क्या कर सकते हो, इसको उधर भेज दो, है ना। तो फाइनल हमारे पास क्या बनेगा, देखो यहाँ पर बना लेते हैं साइड में, ठीक है, एन ए, इसने इलेक्ट्रॉन दे दिया है, है ना, तो इस पे पॉजिटिव चार्ज आएगा। क्लोरीन के केस में क्या हुआ, देखो ये सात इसके पास ऑलरेडी थे और ये मैंने आठवां बना दिया जो यहाँ पर से आया, ठीक है। तो इस पे क्या हुआ, इस पे नेगेटिव चार्ज आ गया, और कितने का नेगेटिव चार्ज आया है, एक का ही, क्योंकि एक ही इलेक्ट्रॉन इसने एक्सेप्ट करा है। तो यहाँ पर से हमारा कंपाउंड क्या बन गया, NaCl। ये हमारा नमक ही तो है जो हम घर में यूज करते हैं, सोडियम क्लोराइड, ठीक है। तो Na plus Cl minus, criss cross method हम यूज करते हैं, पॉजिटिव नेगेटिव एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देते हैं, तो कंपाउंड जो बना वो NaCl है। और अगर हम किसी भी कंपाउंड की बात करते हैं ना, तो वो इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल रहता है, है ना। भले ही इसमें कैटायंस हैं और एनायंस हैं, बट इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल रहेगा अगर हम कंप्लीट एक कंपाउंड की बात करेंगे वो, ठीक है। तो इस तरीके से देखो यहाँ पर एनसीईआरटी में भी मेंशन्ड है।
कि इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कितना है, टू कॉमा एट कॉमा वन। अगर आयन का पूछा जाएगा तो आयन से तो एक इलेक्ट्रॉन निकल गया ना, सो टू कॉमा एट ही उसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन रहेगा। Na प्लस के पास दस इलेक्ट्रॉन्स हैं बट ग्यारह प्रोटॉन्स हैं, ठीक है। फिर क्लोरीन देखो टू कॉमा एट कॉमा सेवन, अगर हम क्लोरीन एनायन की बात करेंगे तो उस केस में इसके पास कितने होंगे, अठारह इलेक्ट्रॉन्स होंगे, ठीक है, समझ में आ गया। प्रोटॉन्स कितने होंगे, सो प्रोटॉन्स सत्रह ही होंगे। तो इलेक्ट्रॉन एक्सेस में है, इलेक्ट्रॉन पे नेगेटिव चार्ज है, इसीलिए इस आयन पे भी नेगेटिव चार्ज आया है, ठीक है। देखो अपना एक इलेक्ट्रॉन इसने इसको डोनेट कर दिया तो Na प्लस बन गया और Cl माइनस बन गया। और यहाँ पर देखो ये वाला जो डॉट करके रिप्रेजेंट करा है ये इसका इलेक्ट्रॉन था। आप चाहो तो अलग से डॉट करके भी शो कर सकते हो फॉर बेटर क्लैरिटी। एक को क्रॉस से बना दिया, दूसरे को डॉट से बना दिया, ठीक है। तो Na प्लस हमने बना दिया है, Cl माइनस बना दिया है, NaCl हमें समझ में आ गया है। अब हम मैग्नीशियम क्लोराइड पे आ जाते हैं विच इज MgCl2। देखो सबसे पहले मैग्नीशियम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करते हैं, क्लोरीन का तो हम कर ही चुके थे, वापस से वैसे ही लिख देते हैं टू कॉमा एट कॉमा सेवन। इसका होता है ट्वेल्व एटॉमिक नंबर, टू कॉमा एट कॉमा टू, ठीक है, इतना समझ में आ गया। यहाँ पर आउटर मोस्ट शेल में दो इलेक्ट्रॉन्स हैं, ये दोनों को बाहर निकालना चाहता है, बट अब दिक्कत आ गई, ये जो क्लोरीन है इसको तो सिर्फ एक ही इलेक्ट्रॉन चाहिए है, बट इसको दोनों बाहर निकालने हैं। तो ये क्या करेगा, ये जो मैग्नीशियम है ना, ये दो क्लोरीन एटम को दे देगा अपना एक एक इलेक्ट्रॉन, है ना, एक इलेक्ट्रॉन इसको दे देगा, एक इलेक्ट्रॉन इसको दे देगा, तो इसका तो काम हो गया ना, दोनों इलेक्ट्रॉन इसने त्याग दिए, छोड़ दिए, और इन दोनों क्लोरीन एटम्स का भी तो काम हो गया, हर एक क्लोरीन एटम को एक ही तो इलेक्ट्रॉन चाहिए। देखो इसको कैसे बनाएंगे, one two three four five six and seven, यहाँ पर भी one two three four five six and seven. इसके पास कितने हैं, इसके पास है दो इलेक्ट्रॉन्स आउटर मोस्ट शेल में। तो ये क्या करेगा यार, कितना सिंपल है, एक इलेक्ट्रॉन इसको देगा, एक इलेक्ट्रॉन इसको देगा। अब होमवर्क मैं आप लोगों को दे रही हूँ एल्यूमिनियम क्लोराइड AlCl3 बनाओ, ठीक है, सिंपल है ना, क्लियरली दिख रहा है, तीन क्लोरीन एटम होने चाहिए, Al3 प्लस होता है विच मीन्स तीन क्लोरीन एटम को एल्यूमिनियम एक एक इलेक्ट्रॉन दे देगा। तो ये होमवर्क है, इसको जरूर से जरूर ट्राई करना, ठीक है। चलो अभी हम इसको कंटिन्यू करते हैं, कैसे करेंगे, वैसे मैंने पूरा बना के यहाँ दिखा ही दिया है, आगे का प्रोसीजर कर लेते हैं। एम जी टू प्लस हो गया क्योंकि इसने तो दोनों ही डोनेट कर दिए। उसके बाद देखो क्लोरीन, एक एटम के पास एक इलेक्ट्रॉन आया है मैग्नीशियम का, और ऐसे कितने क्लोरीन एटम्स हैं, दो हैं, है ना, और दोनों पे ही कैसा चार्ज है, नेगेटिव है। तो इस तरीके से हम इसको रिप्रेजेंट कर लेंगे। This is what is mentioned in the NCERT as well. देखो एक इलेक्ट्रॉन इसको दे दिया, एक इसको दे दिया, तो यहाँ पर बन गया MgCl2, ठीक है। तो बस ये तैयार हो गया।
उसके बाद Ionic Compounds ये जो हम बना रहे हैं इनकी डेफिनेशन क्या है एंड इनकी क्या प्रॉपर्टीज हैं वो देख लेते हैं। This is a very important topic. Ionic Compounds को ही हम इलेक्ट्रोवेलेंट कंपाउंड्स भी बोलते हैं। इलेक्ट्रोवेलेंट क्यों कह रहे हैं? क्योंकि यहाँ पर जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स हैं वो पार्टिसिपेट कर रहे हैं, और वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स क्या होते हैं? आउटर मोस्ट शेल के जो भी इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उनको हम वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स बोलते हैं, ठीक है। So the compounds in which transfer of electrons is there, ठीक है, the compounds which are formed by the transfer of electrons from a metal to a non metal. Electron कौन डोनेट करता है? मेटल, ठीक है, मेटल डोनेट करता है और जो नॉन मेटल है वो उसको एक्सेप्ट करता है। तो इस तरीके से जो हमारे कंपाउंड्स बनते हैं उनको हम क्या बोलते हैं? उनको हम Ionic Compounds बोलते हैं। इनकी प्रॉपर्टीज क्या क्या है? तो सबसे पहले इनका फिजिकल नेचर, फिजिकल स्टेट क्या होती है? तो ये सारे के सारे सॉलिड्स होते हैं। सॉलिड क्यों है? Because they have very strong force of attraction. देखो यहाँ पर पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों आयंस है ना, और ऑपोजिट्स क्या करते हैं? अट्रैक्ट। बिकॉज इनमें बहुत स्ट्रॉन्ग फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है तो ये सॉलिड्स होते हैं। बट ये ब्रिटल हैं, विच मीन्स अगर आप प्रेशर लगाओगे ना कुछ ज्यादा ही तो ये क्रम्बल हो जाएंगे, ठीक है। They can be broken into pieces अगर आप इसमें काफी ज्यादा प्रेशर लगाओगे। ये सॉलिड है एंड ऑल्सो हार्ड होते हैं। हार्ड क्यों है? क्योंकि इनमें strong electrostatic force of attraction है। इलेक्ट्रोस्टैटिक का मतलब क्या है कि ये जो पॉजिटिव और नेगेटिव आयन है इनकी वजह से जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लग रहा है उसको हम इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कहते हैं, ठीक है। उसके बाद मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट इनका काफी ज्यादा हाई होता है, ज्यादा होता है। क्यों होता है? Again same reason, because of the strong force of attraction. Force of attraction इतना ज्यादा है तो उस बॉन्ड को तोड़ने के लिए भी तो उतनी ही एनर्जी देनी पड़ेगी, और वही तो ये एनर्जी है ना, मेल्ट कर रहे हो, बॉईल कर रहे हो तो बॉन्ड को आप ब्रेक कर रहे हो, है ना, इसीलिए फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज्यादा है, सो मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट भी ऑटोमेटिकली ज्यादा होगा। फिर आ जाते हैं सॉल्युबिलिटी पे। तो ये जो Ionic Compounds है ना, ये पानी में सॉल्यूबल होते हैं, ईजिली ये पानी में घुल जाते हैं। बट जो भी हमारे पास सॉल्वेंट्स हैं इनऑर्गेनिक, ठीक है, सॉरी ऑर्गेनिक जो भी सॉल्वेंट्स हैं हमारे पास, ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स जैसे केरोसिन है, पेट्रोल है, इन सब में ये क्या होंगे? इनसॉल्यूबल होंगे। जो भी ऑर्गेनिक सॉल्वेंट आप लोगे ना, उन सब के सब में ये इनसॉल्यूबल होंगे, और जो भी पोलर सॉल्वेंट आप लोगे उनमें क्या होंगे? ये सॉल्यूबल होंगे। समझ में आ गया? तो पानी में ये क्या होते हैं? सॉल्यूबल होते हैं। देन कंडक्शन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, ये Ionic Compounds क्या इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करेंगे? क्योंकि आयन तो इसमें है और आयंस जो हैं चार्ज कैरी कर सकते हैं, तो यस ये इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करते हैं। बट यहाँ पर कंडीशन होती है, सॉलिड स्टेट में ये कभी भी इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं कर सकते हैं। क्यों नहीं कर सकते हैं? Because in the solid state ions are not free to move, ions freely move नहीं कर सकते हैं। देखो यहाँ पर ये जो आयंस है ना अपने लैटिस में अपनी पोजीशन पर फिक्स्ड हैं, ये सॉलिड स्टेट है, positive negative positive negative fixed है ना ये। क्या ये मूव कर सकते हैं? नहीं कर सकते हैं, क्योंकि सॉलिड स्टेट है। Ions are not free to move in the solid state. But दूसरे केस में हमने मोल्टन या फिर एक्वस सोल्यूशन ले लिया है। मोल्टन का मतलब है आपने उसको मेल्ट कर दिया है, एक्वस का मतलब है आपने उसको पानी में डिसॉल्व करा दिया है। दोनों ही केस में आयनाइजेशन अकर करता है। So ions become free to move, ions freely move कर सकते हैं। So in the molten as well as aqueous state और aqueous solution these compounds can conduct electricity. ठीक है, तो यहाँ पर देखो जो हमारे पास पॉजिटिव आयंस होते हैं वो नेगेटिव वाले इलेक्ट्रोड के टुवर्ड्स जाते हैं। तो ये नेगेटिव इलेक्ट्रोड क्या कहलाता है? कैथोड। ये जो नेगेटिव वाले आयंस है देखो कहाँ जा रहे हैं, पॉजिटिव के टुवर्ड्स। एनायंस हैं ये, कहाँ जा रहे हैं? एनोड के टुवर्ड्स। एनोड पॉजिटिव इलेक्ट्रोड होता है। समझ में आया? तो ये चीजें हो गई। सो आयंस जो है वो फ्रीली मूव कर सकते हैं सिर्फ मोल्टन या एक्वस स्टेट में, सॉलिड स्टेट में नहीं, जिसकी वजह से सॉलिड स्टेट में इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन भी नहीं होता है। समझ में आ गया होगा आई होप आप लोगों को। अब यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस हैं हमारे एनसीईआरटी के इंटेक्स वाले, उनको देख लेते हैं। Write the electron dot structure for sodium, oxygen and magnesium. ठीक है, तो सोडियम का तो यार अभी हमने इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख रखा था टू कॉमा एट कॉमा वन। अब यहाँ पर इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर बनाना है तो आप सिंपली बना सकते हो ना। देखो एक शेल, दो शेल, तीन शेल, अभी मैंने शो करा था दो इलेक्ट्रॉन, देन यहाँ पर one two three four five six seven and eight और यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन। ठीक है, फिर ऑक्सीजन पे आ जाओ। ऑक्सीजन का टू कॉमा सिक्स होता है, ठीक है, आउटर मोस्ट वाली शेल में छह इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, तो यहाँ पर दो शेल बना दो, वन टू, यहाँ पर one two three four five and six. ठीक है, फिर हम आ जाते हैं मैग्नीशियम पे। मैग्नीशियम का भी अभी बनाया था टू कॉमा एट कॉमा टू। ठीक है, तो ये एम जी आ गया वन टू एंड थ्री, तो वन टू यहाँ पर, then one two three four five six seven and eight, और यहाँ पर आ गए हमारे पास दो इलेक्ट्रॉन्स इस तरीके से। ठीक है, तो सोडियम, ऑक्सीजन एंड मैग्नीशियम इस तरीके से हमने बना दिए हैं। These are the electron dot structures. समझ में आया? नेक्स्ट पे आ जाते हैं, show the formation of sodium oxide and magnesium oxide by the transfer of electrons. बहुत सिंपल है, है ना। देखो Na2O है, इसका क्लियरली मतलब क्या है कि दो सोडियम है और एक ऑक्सीजन है। ऑब्वियसली यही होगा क्योंकि इसके पास एक ही इलेक्ट्रॉन है और ऑक्सीजन को कितने इलेक्ट्रॉन्स चाहिए हैं? ऑक्सीजन को दो इलेक्ट्रॉन्स चाहिए हैं। अभी हमने बनाया था, देखो यहाँ पर ऑक्सीजन के पास छह इलेक्ट्रॉन्स हैं, विच मीन्स उसको दो और इलेक्ट्रॉन्स चाहिए हैं अपना ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए। तो ये जो हमारे पास इलेक्ट्रॉन्स है ना, इस तरीके से आ जाएंगे।
ठीक है, एक एक इलेक्ट्रॉन जो सोडियम एटम्स हैं वो शेयर करेंगे सोडियम को। सो, यहाँ पर Na plus O two minus and formula बन जाएगा Na2O। ठीक है, इस तरीके से इजीली शो हो गया। सिमिलर चीज हम कर सकते हैं कहाँ पर, हम कर सकते हैं मैग्नीशियम के लिए। हाँ, आप इसको चाहो ना तो ऐसे भी लिख सकते हो Na प्लस, ठीक है, और दो हमारे पास सोडियम एटम्स थे ऐसे, और ऑक्सीजन जो है इस, इस तरीके से भी आप शो कर सकते हो। देखो दो इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पर आ गए हैं और टू माइनस, तो Na2O ऐसे भी आप शो कर सकते हो, दिस इज ऑल्सो करेक्ट। ऐसे भी शो कर सकते हो, this is also correct. Magnesium oxide, ठीक है, तो मैग्नीशियम के पास दो इलेक्ट्रॉन्स हैं आउटर मोस्ट में, इसको भी कितने चाहिए, दो, तो ये दोनों ही ये इसको ट्रांसफर कर देगा। तो ये तो बहुत ही सिंपल हो गया, Mg2 plus, ऑक्सीजन के पास देखो इस तरीके से ये आ गए O2 माइनस, ठीक है, तो Mg2 plus O2 minus, plus और माइनस हो गए कैंसिल, यहाँ पर आ गया MgO, ठीक है, तो इस तरीके से हमने फॉर्मेशन कंप्लीटली शो कर दी है। What are the ions present in these compounds? Very simple यार, ये हमने आयंस ऑलरेडी लिख दिए हैं यहाँ पर। अगर हम Na2O की बात करें तो यहाँ पर Na plus and O2 minus ions present है। अगर हम MgO की बात करें तो यहाँ पर Mg2 plus and O2 minus ions present है, ठीक है, these are the ions which are present. आखिरी question, why do ionic compounds have high melting points? अभी बताया था because of the strong electrostatic force of attraction between the positive and the negative ions, ठीक है। तो बस यार इतने ही क्वेश्चंस थे, बहुत ही सिंपल सा टॉपिक है, आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। इसी से रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं रिपीटेड, सो इसको अच्छे से प्रिपेयर कर लेना। कोई भी डिफिकल्टी आ रही है, कुछ चीज़ नहीं समझ में आई, सो डेफिनेटली कमेंट बॉक्स में आप लोग वो क्वेरी अपनी छोड़ सकते हो। So that is it for this video. हम लोग मिलेंगे हमारी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye everyone, take care and all the very best. Bye bye.